श्री गनेशाय नमाहा नमशकार दोस्तो ये राशीफल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है इस वजे से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत पुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहा है दोस्तो चंद्रमा इस दिन आपकी कुंडली में दूसरे स्थान में रहेंगे यानि धनभाव में रहेंगे जी हाँ ये चंद्रमा की पोजीशन काफी अच्छी रह किसी भी तरह का आदान प्रदान आज आप कर सकते हैं दोस्तो ये दिन आपके लिए आर्थिक तरकी के नए रास्ते खोल सकता है ये दिन आपको आर्थिक तरकी ज़रूर दिलाएगा आपके खर्चे कम होंगे वह आइज ज्यादा रहेगी फिजुल के खर्चे पी इस दिन होने की संभावना काफी कम रहेगी नोकरी पेशा लोगों के लिए ये दिन काफी अच्छा रहने वाला है ग्रहमान आपके पक्ष में है आपको मान प्रतिष्ठा मिलेगी आपके कारेक्षेत्र में वातावरन आपके अनुकुल रहेगा सहकर्मचारियों का सहयोग आपको मिलेगा आपके अधिकारियों से शाबासी भी इस समय में आपको मिल सकती है यानि आपका काम बहुत बढ़िया रहेगा जिससे आपके अधिकारी आपसे प्रभावित होंगे आपके कामों में मन भी लगेगा बोनस या सैलरी बड़त भी इस समय में होने की संभावना रहेगी धन प्राप्ति के हिसाब से दिन आप ही के फेवर में है अगर इस समय में नोकरी नहीं है तो प्रयास जरूर करे ग्रहनक्षत्र अनुकुल है लाब जरूर मिलेगा मनुमांचीत नोकरी आपको इस समय में मिल सकती है अगर स्टूडन्स की बात करते है तो स्टूडन्स के लिए समय शुब रहेगा इस समय में महत्व पुरुन फैसले ले और उस पर अमल करें लाब जरूर मिलेगा जो भी फैसले लोगे वो सही साबित होगे आपके फ्यूचर के लिए प्लानिंग करनी है तो ये समय आपके लिए बिल्कुल सही है जो विद्यर थी अपने परिवार से दूर रहते हैं उन्हें परिवार से मिलने का मोका इस समय में मिलेगा यात्राय होने की भी समभावना रहेगी परिवार में कोई फंक्षन या कोई छोटी पार्टी होने की भी समभावना बनी रहेगी अगर personal life की बात करते हैं, love life की बात करते हैं तो love life के लिए भी ये दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है पार्टनर से मिलना, घुमना, फिरना, साथ समय व्यतित करना इन चीजों के लिए समय काफी अनुकूल है एक दूसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा, वो संबंद अधिक मधूर बनेगे पार्टनर से बीच अगर पहले से ही किसी तरह की अनबन बनी हुई है तो वो अनबन जरूर दूर होगी प्रयास जरूर करें, अनबन या किसी तरह की दुरिया है तो मिट जाएगी दोस्तो हर काम में इस दिन आपको कामया भी मिलने के संकेत है टेंशन नहीं रहेगा, सोच पॉजिटिव रहेगी, पेंडिंग कामों को भी पूरा करने के लिए समय अच्छा है अगर स्वास्ते की बात करें, सेहत की बात करें, तो ये समय आपके स्वास्ते के लिए भी अच्छे संकेत दे रहा है, जी हाँ सेहत संबंदित कोई भी परिशानिया आपको नहीं सताएगी, पुरानी चल रही जो बीमारिया है, उसमें भी आपको आराम मिलेगा, इस समय में आपकी सेहत बहुत अच्छे रहेगी, प्रसनताव आनंद में दीन व्यतित होगा, दोस्तो स्वास्त अच्छा रहेगा, उसे और अच्छा बनाने की कोशिश करें, अपने फिटनेस पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, तो अपने फिटनेस पर, अपने रहन सैन पर, खान पान पर ध्यान जरूर दे, सुबे टहलना जारी रखे, एक्जरसाइज जरूर करे, सोच पॉजिटिव रखे, और मन में हमेशा अच्छे विचारों को आने दे, क्यूकि हमारे मिन में जो भी विचार बार बार आते है, उन विचारों से ही हमारा फ्यूचर बनता जात है, तो हमारे विचारों पर भी हमारा नियंत्रन होना काफी जरूरी होता है, इस दिन सफेद रंका अगर आप इस्तेमाल करते हैं, तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा, और छे अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तों ये राशी फल चंद्र र या जाए, तो ज्यादा अच्छा रहेगा, दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है, तो वीडियो आगे जरूर देखे, नमस्कार दोस्तों, व्यक्ति को अपने जीवन में सफल ह होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घ दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है, जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है, और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीब सा घेरा बना कर रख जिसकी वज़े से हमें भारी नुक्सान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं। अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चप्पलों को उनकी जगए पर कुछ इस तरह से रखे कि वो देखने में भी अच्छी लगे। तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाड़ू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़ चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूड़ा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्य ला सकते है धन ला सकते है मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद